हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है डॉक्टर amit maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, एक्सपोर्ट करती है। आज पूरे भारतवर्ष में हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम और डीलरशिप शोरूम है। हर बिजनेस ओनर के मन में एक प्रश्न होता है कि सर कुछ ऐसा हो जाए कि बिजनेस के लिए लोन मिल जाए, लेकिन सबसे बड़ी समस्या क्या है, लोन तो मिल जाएगा लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत हाई होगा, क्योंकि बिजनेस में एक तरह से रिस्क इन्वॉल्व होता है। दूसरी बात, कई बार ऐसा भी देखा गया है कि लोन तो मिल जाएगा पर सिक्योरिटी में उसके बदले आप क्या देंगे। ये प्रश्न ज़्यादातर एक बिजनेस ओनर का रहता है कि सर लोन मिल जाए जिसमें हमें इंटरेस्ट भी ना देना पड़े और किसी भी तरह की कोई सिक्योरिटी भी ना देनी पड़े। आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं कि बिजनेस ओनर ऐसा क्या करे कि उसको बिना इंटरेस्ट और बिना सिक्योरिटी के लोन मिल जाए। जी हाँ, बिना इंटरेस्ट और बिना सिक्योरिटी के।
Metas Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
तो उसका एक बहुत आसान तरीका है। एक बिजनेस ओनर ना credit card जरूर होल्ड करता है, और ध्यान रखिएगा अगर आप credit card होल्ड नहीं करते तो credit card जरूर बनवा लें। आपके बिजनेस की बैलेंस शीट के अकॉर्डिंग या आपकी पास्ट परफॉर्मेंस के हिसाब से आपको credit card कंपनी बहुत आसानी से ऑफर कर देती है। अगर आपका करंट अकाउंट है, सेविंग अकाउंट में भी कुछ सेविंग है, तो उसकी परफॉर्मेंस के आधार पर भी आपको credit card मिल जाता है। और credit card का यही सही तरीके से इस्तेमाल करें तो वो भी एक तरह से इंस्टेंट लोन के रूप में ही काम करता है। आज इसी विषय पर हम बात करेंगे, बिजनेस में हमें लोन मिल जाए वो भी बिना किसी इंटरेस्ट और बिना किसी सिक्योरिटी के। और उसके लिए क्या ज़रूरत है कि लोन ना लेकर अगर आप credit card का इस्तेमाल करते हैं तो वो भी लोन की तरह से ही काम करेगा। लेकिन बात ध्यान रखिएगा कि credit card का अगर आप दुरुपयोग करते हैं तो बहुत सारे नुकसान आपको हो सकते हैं। वो नुकसान इस वीडियो के एंड में मैं आपको बताने वाला हूं। इसीलिए बहुत सारे बिजनेस ओनर ये कहते हैं कि भाई credit card तो एक जंजाल है, एक मुसीबत है, ये एक ट्रैप है, कहीं इस ट्रैप में फंस मत जाना। लेकिन जो लोग बिजनेस में सही तरीके से credit card का इस्तेमाल करते हैं वो अपने बिजनेस को credit card का इस्तेमाल करके नेक्स्ट लेवल ले जा सकते हैं। क्या बेनिफिट हो सकते हैं? सबसे पहला, अगर आप credit card का सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो आप अपने बिजनेस को आसानी से ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि लिक्विडिटी के लिए आपको एक सर्टेन टाइम मिल जाता है। दूसरा, इंक्रीज योर मनी इनफ्लो। क्या कहते हैं कि बिजनेस में ना सर्टेनिटी नहीं है कि पैसा कब कब आएगा, तो आने के बारे में पता नहीं है और कब कब आएगा उसका शेड्यूल भी निर्धारित नहीं है। पैसा खर्च करने के लिए रेगुलर आपके पास पैसा होना चाहिए। अगर आप credit card का इस्तेमाल करते हैं तो आप निश्चित समय अवधि में उसका भुगतान कर सकते हैं, तो कहीं ना कहीं मनी का इनफ्लो बढ़ता है, पैसा आने की संभावनाएं जो हैं वो सही तरीके से अगर काम करती रहें तो देने की एक निश्चित तिथि निर्धारित हो जाती है। दूसरा, इंक्रीज सेविंग। आप अपनी सेविंग्स को भी बढ़ा सकते हैं, और कैसे बढ़ा सकते हैं इस बात को समझने के लिए वीडियो को ध्यान से समझिएगा और देखिएगा और नोट्स बनाइएगा कि कैसे आप सेविंग भी कर सकते हैं। अर्न मनी बाय इन्वेस्टिंग, और आप पैसे को इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। आपको लगेगा सर credit card के पैसे को कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर हम सही तरीके से credit card इस्तेमाल करें तो जो हमारे पास मनी अवेलेबल है फ्लो के लिए, उसको हम इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसी विषय पर हम ठीक तरीके से चीज़ों को सुनते हैं और समझते हैं। ध्यान रखिएगा, make payment with credit card. आप अपने business में ना कोई भी business ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, रॉ मटेरियल परचेज कर रहे हैं, कोई टूल परचेज कर रहे हैं, कोई मशीनरी परचेज कर रहे हैं, किसी वेब या ऐप की पेमेंट कर रहे हैं, कोई भी ऑनलाइन पेमेंट कर रहे हैं, तो डेबिट कार्ड की जगह credit card का इस्तेमाल करें। अब ये बात मैं आपको क्यों कह रहा हूं, ये समझना बहुत जरूरी है। Number one, even if you have balance in your account, कई बार क्या होता है, लोगों को लगता है भाई मेरे दो अकाउंट हैं, एक, एक मेरा credit card है और एक मेरा बैंक अकाउंट है, करंट या सेविंग कोई भी हो सकता है, मेरे पास पैसे भी अवेलेबल हैं, तो मैं credit card से क्यों खरीदूं? सबसे पहली बात, आपको credit card का इस्तेमाल क्यों करना है वो बात समझ लेते हैं। मान लीजिए आपके बैंक अकाउंट में दो लाख रुपए बैलेंस ऑलरेडी है और आप एक मशीन खरीदना चाहते हैं दो लाख रुपए की। आपने मशीन वाले से बात की, दो लाख की पेमेंट की और मशीन खरीद ली। जैसे ही आपने मशीन खरीदी, पैसा आपके बैंक अकाउंट से कट गया। अब आपके पास लिक्विडिटी शॉर्ट भी हो गई दो लाख, मशीन तो आ गई लेकिन मशीन प्रोडक्शन करेगी तब जाके हम मटेरियल मार्केट में बेचेंगे, फिर उससे रिवेन्यू जनरेट करेंगे। तो मेरा आपसे ये कहना है कि इस मशीन की पेमेंट आप credit card से करें। credit card से जैसे आप दो लाख रुपए की मशीन की पेमेंट करेंगे तो सबसे पहला बेनिफिट आपको क्या होगा, ये दो लाख रुपए जो आपके सेविंग अकाउंट में है ये आपके पास पड़े रहेंगे। मतलब मशीन भी आपके पास आ गई और पेमेंट भी आपके पास स्टोर है, यूज कर सकते हैं आप उसको। मान लीजिए आप यूज भी नहीं कर रहे, आपके पास एक्स्ट्रा मनी थी, तो इस पर आपको 40 से 45 दिन का Interest भी मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने credit card से पेमेंट की हुई है और credit card की पेमेंट आपको 40-45 दिन बाद करनी है, तो 45 दिन में लगभग जो Interest आएगा वो उन्नीस सौ पचास रुपए के आसपास आएगा। हर बैंक का रेट ऑफ Interest अलग है, इसके आधार पर निर्धारित होगा कि कितना Interest आपको मिलने वाला है। और जब ये Interest आपको मिल जाए और 45 दिन बाद अगर आप दो लाख की पेमेंट कर देंगे तो आपको उन्नीस सौ पचास रुपए का एक इंस्टेंट प्रॉफिट भी हो जाएगा। अगर यही बात आपके सेविंग अकाउंट से कट जाती या अमाउंट सेविंग अकाउंट से कट जाता तो शायद आपको बेनिफिट नहीं मिलता और आपके पास 40 दिन तक एक रिजर्व अमाउंट भी नहीं रहता कि अचानक कभी जरूरत पड़ गई तो पैसा कहां से लेकर आएंगे, क्योंकि सारा पैसा हमने पे कर दिया है। अब कुछ लोग कहेंगे कि सर ये मेरे को ये जो पैसा है ना दो लाख रुपए, ये मेरे करंट अकाउंट में है और करंट अकाउंट में मुझे कोई Interest नहीं मिलता। कोई बात नहीं, फिर भी आपको कितने पैंतालीस दिन का credit तो मिल ही गया ना। हो सकता है पैंतालीस दिन में आपको किसी भी तरह से पैसे की जरूरत पड़ जाए अचानक, और मशीन की पेमेंट आपने अगर कैश कर दी होती या अकाउंट से कर दी होती तो तब भी तो आपके पास लिक्विडिटी शॉर्ट होती। अभी तो लिक्विडिटी पैंतालीस दिन तक आपके पास है और आपको पैंतालीस दिन के बाद दो लाख की पेमेंट करनी है। मतलब पैंतालीस दिन तक आपके पास मनी इनफ्लो के लिए अवेलेबल है, आपके पास पैसा अवेलेबल है जिसको आप कैसे भी यूज कर सकते थे और उससे business जनरेट कर सकते थे। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अगर आपके बैंक अकाउंट में बैलेंस हो तब भी आप कोई भी रॉ मटेरियल परचेज करें, कोई भी business ट्रांजैक्शन करें, कहीं भी पेमेंट करें, आप credit card से करें तो आपको चालीस दिन का, पैंतालीस दिन तक का credit मिल जाता है। ये सबसे बड़ा बेनिफिट है।
दूसरा जो बेनिफिट है जिसको हमें समझना चाहिए, गेट इंस्टेंट लोन। अब जो credit card है ना, मान लीजिए आपके पास लिक्विडिटी की शॉर्टेज है और अचानक आपको पैसे की जरूरत पड़ जाए, तो आपको पता है कि आपके credit card में कैश विड्रॉल लिमिट भी होती है, लगभग 40% के आसपास होती है। हर बैंक के credit card में अलग-अलग कैश विड्रॉल लिमिट होती है। अचानक किसी इमरजेंसी में आपको कैश की जरूरत पड़े तो आप credit card से विड्रॉ भी कर सकते हैं। हाँ, इस पर रेट ऑफ Interest बहुत हाई होता है, लेकिन एक पॉसिबिलिटी तो है। कई बार ऐसा होता है कि आपको ऐसे इमरजेंसी में पैसे की जरूरत है कि आप Interest देने के लिए भी तैयार हैं, फिर भी पैसा नहीं मिल रहा, जिससे आप पैसा मांग रहे हैं वो कोई सिक्योरिटी मांग रहा है बदले में, या हाई रेट ऑफ Interest देने के बाद भी अगर पैसा नहीं मिल रहा तो जरूरी दूसरे पर आश्रित है ना, आप ही के बैंक के credit card का इस्तेमाल करें और इंस्टेंट लोन आप ले सकते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है, जब आप credit card का इस्तेमाल करते हैं और डेबिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं तो डेबिट कार्ड में जैसे ही आप कोई पेमेंट करते हैं वो हैंड टू हैंड माइनस हो जाती है, लेकिन credit card में आपको 40 दिन का, 45 दिन का समय मिलता है। दूसरा जो बेनिफिट होता है, जब आपकी credit रेटिंग इंप्रूव होना शुरू हो जाती है, मतलब आपका सिबिल स्कोर जो है ना वो इंप्रूव होता है, और जब सिबिल स्कोर इंप्रूव होता है तो उसका सबसे पहला बेनिफिट क्या होता है कि आपके credit की लिमिट बढ़ जाती है। फॉर एग्जाम्पल, आज आपके credit card की 2 लाख लिमिट है, धीरे धीरे वो 3.5 लाख हो जाएगी, 5 लाख हो जाएगी, 8 लाख हो जाएगी, 12 लाख हो जाएगी। इसका मतलब पॉसिबिलिटी ऑफ फंड आपके पास ज़्यादा अवेलेबल रहेगा, जिसको आप सही तरीके से यूज़ कर सकते हैं। दूसरी बात, जब सिबिल स्कोर इंप्रूव होगा ना, तो दूसरा जो बेनिफिट आपको होगा वो ये होगा कि अगर आप Business Loan ले रहे हैं या आप प्रॉपर्टी के लिए लोन ले रहे हैं या आप पर्सनल लोन ले रहे हैं, तो लोन जो है वो लो रेट ऑफ Interest पे मिलेगा। मान लीजिए आपका सिबिल स्कोर अच्छा नहीं है, आपको जो आ, हाउस लोन है वो साढ़े दस, साढ़े दस परसेंट पर मिल रहा है, लेकिन अगर आपका सिबिल स्कोर अच्छा है तो वही आपको साढ़े आठ परसेंट तक मिल सकता है। तो कहीं ना कहीं रेट ऑफ Interest घट जाने का मतलब भी है आपने अपने पैसे को बचा लिया। लेकिन इसीलिए credit card का इस्तेमाल करें ताकि आपका सिबिल स्कोर इंप्रूव हो। Next, manage your track record. अगर आप credit card का इस्तेमाल करते हैं तो जितनी भी ट्रांजैक्शंस आपने किए, जैसे आपने पेट्रोल के लिए खर्चा किया, आपने किसी टैक्सी को हायर किया उसको credit card से आपने पे किया, आपने कहीं पर पेमेंट की, कोई मशीनरी परचेज की, कोई रॉ मटेरियल परचेज किया, कोई टूल इक्विपमेंट परचेज किया, तो आपने credit card से पेमेंट की, तो वो सारी की सारी चीज़ें ट्रांजैक्शन के रूप में आपकी स्टेटमेंट में रिकॉर्ड हो जाती हैं। और ये पूरी की पूरी स्टेटमेंट आप जब इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं, अपनी कंपनी का टैक्स पे करते हैं, तो क्या होता है कि आपकी total income minus total expenditure, जितना भी आपने खर्चा किया है, उसके बाद जो बची हुई इनकम है इसके ऊपर टैक्स लगता है, जो भी परसेंटेज ऑफ टैक्स स्लैब में आप आ रहे हैं। तो कहने का मतलब ये सारा खर्चा जो आपने रिकॉर्ड किया है इसका टैक्स बेनिफिट भी आप ले सकते हैं। और टैक्स बेनिफिट कैसे? मान लीजिए आपका रेट ऑफ टैक्स है थर्टी परसेंट, अभी ये एक्सपेंडिचर हमने यहाँ नहीं डाला, मैं कहता हूं आपकी इनकम है एक लाख रुपए, ठीक है, और आपने तीस हज़ार रुपये का खर्चा कर दिया, अब आपके ऊपर टैक्स जो लग रहा है वो सत्तर हज़ार रुपये पर लग रहा है। लेकिन अगर ये तीस हज़ार के खर्चे का कोई रिकॉर्ड नहीं होता, कोई बिल नहीं होता, कच्चे की ट्रांजैक्शन होती, तो आपको एक लाख पर टैक्स देना होता। तो ये भी तो एक तरह का बेनिफिट है कि हम अपनी टैक्स सेविंग आसानी से कर सकते हैं। कहते हैं ना कि किसी भी चीज़ को जब हम यूज़ करते हैं ना तो उसके फ़ायदे भी हैं और उसके नुकसान भी हैं। नुकसान क्या होने वाले हैं वो समझना भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन उससे पहले हम ये समझ लेते हैं, अगर हम credit card का इस्तेमाल करते हैं तो हर ट्रांजैक्शन पर हमें रिवॉर्ड points मिलते हैं। ठीक है, अभी रिवॉर्ड points क्या होते हैं? आपने कोई ट्रांजैक्शन की, फॉर एग्जांपल आपने दो हज़ार रुपये का डीजल या पेट्रोल अपनी गाड़ी में फिल कराया, उसके बदले में आपको टेन क्रेडिट पॉइंट मिल गए। ऐसे करते करते एक समय पर आपके पास हज़ारों लाखों क्रेडिट points या रिवॉर्ड points इकट्ठे हो जाएंगे और रिवॉर्ड points को हम रिडीम करके कुछ और ले सकते हैं। जैसे एच डी एफ सी की एक स्कीम आई थी कि अगर आप टेन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट देते हैं हमें तो हम आपको अमेजोन की फाइव थाउजेंड की परचेज वाउचर आपको दे देते हैं, जिसमें आप कोई भी चीज़ अमेजोन से परचेज कर सकते हैं। तो मेरे पास तो लाखों में ही पड़े हुए थे, तो मैंने टेन थाउजेंड रिडीम करके अमेजोन का मैंने एक वाउचर ले लिया और उससे जो परचेजिंग करनी थी वो ले ली। कहने का मतलब डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप में आपको बेनिफिट मिल सकता है। फ्रेंड्स, credit card का यूज करते करते ना मेरे पास पंद्रह लाख से ज्यादा रिवॉर्ड पॉइंट इकट्ठे हो गए थे। तो मैंने एक जगह ट्रांजैक्शन में कर रहा था, मैं फ्लाइट टिकट बुक कर रहा था, वो फ्लाइट टिकट ट्वेंटी थाउजेंड की थी और उन्होंने कहा था ये फिफ्टी परसेंट पर आपको मिलेगी टेन थाउजेंड, उसके बदले आपके पास ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रिवॉर्ड points आपके होने चाहिए। तो ट्वेंटी फाइव जो रिवॉर्ड points थे वो मैंने रिडीम कर लिए फिफ्टी परसेंट पर, मतलब दस हज़ार बीस हज़ार की चीज़ मुझे दस हज़ार में मिल गई। तो दस हज़ार का मुझे एक एक्स्ट्रा बेनिफिट हुआ। इस दस हज़ार को मैं कहीं और भी सेव कर सकता हूँ या कहीं ना कहीं इसको और किसी बिजनेस ट्रांजैक्शन में यूज़ कर सकता हूँ, हमारे ऊपर निर्भर करता है। तो ये वो चीज़ें हैं जिससे हमें credit card में बहुत अधिक बेनिफिट मिलता है। लेकिन कई बार लाइफ में ना ऐसे सरकमस्टांसेस आ जाते हैं जहां आपके पास मनी का फ्लो ठीक ठाक भी चल रहा हो, बिजनेस में सब कुछ ठीक हो, लेकिन लिक्विडिटी अवेलेबल नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, आपने अपने क्लाइंट्स को मेटल भेजा हुआ है, वो आपने जो मेटल भेजा उसकी पेमेंट आपको तीस दिन बाद आने वाली है, लेकिन इंस्टेंट आपकी फैमिली में आपके रिलेटिव के साथ या किसी और नोन पर्सन के साथ खुदा ना खास्ता कोई मिस हैपनिंग हो गई और आपको अचानक पता चला कि आपको हॉस्पिटल में तीन लाख रुपए डिपॉजिट करने हैं, तो इस केस में आप क्या करेंगे? किसी ना किसी रिक्वेस्ट करेंगे कि भाई मुझे तीन लाख रुपए चाहिए पाँच दस दिन के लिए या पंद्रह बीस दिन के लिए। तो ऐसे में भी credit card बहुत पावरफुल टूल के रूप में आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार रहता है। तो आप क्या करते हैं, इमरजेंसी के केस में भी आप अपने credit card का इस्तेमाल करके उस इमरजेंसी पीरियड को आसानी से निकाल सकते हैं। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है लाइफ में, क्योंकि ये हमें कभी नहीं पता कि हमारे साथ क्या मिस हैपनिंग कभी भी हो सकती है। दूसरा, credit card का जब इस्तेमाल करते हैं ना तो लोग कई बार ये कहते हुए देखा गया है कि ये credit card का एक ट्रैप है पूरा। फ्रेंड्स, credit card कंपनी आपको credit देती है चालीस से पैंतालीस दिन का, लेकिन वो कहती है कि मैं रेट ऑफ Interest तभी लेट चार्ज करूंगी जब आप लेट पेमेंट करेंगे, या आपने कोई पेमेंट को स्किप करेंगे तो हम फाइन लगाएंगे, ट्रांजैक्शन चार्ज लगाएंगे, Interest लगाएंगे, कोई पेनल्टी लगाएंगे। पर अगर आप ऐसा करते ही नहीं है तो आपके साथ ऐसा होगा ही नहीं ना। फॉर एग्जाम्पल, ट्रैफिक डिपार्टमेंट ने एक रूल निकाला कि भाई कोई भी व्यक्ति अगर रेड लाइट जंप करेगा उसका चालान टेन थाउजेंड रुपी का होगा।
और पब्लिक उस पर हल्ला करने लग गई। इसका मतलब उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो इंटेंशनली रेड लाइट जंप करते होंगे, उन्हीं को ऑब्जेक्शन होगा। मान लीजिए मुझे रेड लाइट जंप करनी ही नहीं है तो मेरे लिए वो दस हज़ार का चालान हो या दस लाख का चालान हो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। इसी तरीके से अगर आप credit card का सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं ना, तो रेट ऑफ Interest कितना भी हाई हो, पेनल्टी कितनी भी हो, ठीक तरीके से टाइमली उसकी पेमेंट करते जाएं तो आप उसका बेनिफिट हमेशा ले सकते हैं। credit card के कुछ डिसएडवांटेजेस हैं जिसको हमें ध्यान से समझ लेना चाहिए। अगर हम credit card की पेमेंट ड्यू डेट पर नहीं करेंगे तो बहुत हैवी पेनल्टी होती है। उनका एक तो लेट फी होता है एक तरह का, फिर चार्जेस कुछ अलग एक्स्ट्रा लगे होते हैं और साथ में रेट ऑफ Interest भी। वो कहते हैं ना 45 दिन का क्रेडिट आपको टाइम मिला है, लेकिन 45 दिन का Interest भी वो चार्ज कर लेंगे जो Interest फ्री टाइम था। इसीलिए हमेशा अपने credit card की पेमेंट टाइम पर करें ताकि आपके ऊपर कोई भी पेनल्टी, कोई भी Interest, कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस ना लगे। दूसरा, रेट ऑफ Interest बहुत हाई होता है, जनरली 24 से 36% का रेट ऑफ Interest है, पर डे के हिसाब से कैलकुलेट होता है। इसीलिए ज़रूरत है कि आप टाइमली पेमेंट करें और ध्यान रखें आपकी credit card की ड्यू डेट क्या है। अभी कई लोग क्या करते हैं, वो देखते हैं कि मेरा मान लीजिए credit card से खर्चा हुआ 2 लाख रुपए और मिनिमम अमाउंट ड्यू है मेरा बीस हज़ार रुपये, तो उन्हें लगता है ठीक है बीस हज़ार पे कर देते हैं। फ्रेंड्स, बीस हज़ार पे करने के बाद ना मिनिमम अमाउंट तो आपने पे कर दिया, लेकिन बाकी बचे हुए अमाउंट पर पेनल्टी नहीं लगेगी, लेकिन रेट ऑफ Interest चार्ज करेंगे। इसीलिए हमेशा credit card की फुल पेमेंट करें और इस्तेमाल करते समय ध्यान रखें कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसके बाद में भुगतान आप आसानी से कर सकते हैं। Fine. Late payment reduce your CIBIL score. और लेट पेमेंट का दूसरा नुकसान क्या होता है, आपका सिबिल स्कोर खराब होगा, आने वाले समय में आपको हाई रेट ऑफ Interest पर लोन मिलेगा। इसीलिए सिबिल स्कोर को अगर आप इंप्रूव करना चाहते हैं तो लेट पेमेंट कभी ना करें। दूसरा, don't spend on unwanted things. क्या होता है कि credit card का एक, एक ऐसा इंपैक्ट होता है माइंड पर, ऐसा लगता है कि पैसा खर्च नहीं हो रहा। आप कहीं गए शॉपिंग पर, आपने देखा ये चीज़ इतनी की है, आपने परचेज कर ली, ये बिना सोचे कि उस चीज़ की यूटिलिटी आपके पास है भी या नहीं। और जब business में भी उसका यूज़ कर रहे हैं तो ओवर बाइंग ना करें, ऐसी चीज़ों को ना खरीदें जिसकी आपको वर्तमान में या भविष्य में आवश्यकता नहीं है। इसीलिए आप ओवर बाइंग ना करें ताकि आपका पैसा उतना ही खर्च हो जितना खर्च होना चाहिए, क्योंकि वो एक तरह का लोन तो है पर उस लोन का भुगतान भी हमें करना है सही समय पर। Fine. In the next, don't over use credit facility. कई बार क्या होता है कि क्रेडिट मिलने की वजह से ना लोग बड़े निश्चिंत हो जाते हैं कि यार ठीक है, जब समय आएगा तब देखेंगे। अगर इस पॉसिबिलिटी पर आप काम कर रहे हैं तो समझ लीजिए credit card आपके लिए एक वरदान नहीं अभिश्राप हो जाएगा। इसीलिए ज़रूरत है सोच समझ के इसका इस्तेमाल करने की, क्योंकि एक ऐसी फैसिलिटी है जिसमें एक बिजनेस ओनर को, एक प्रोफेशनल को बैंक से लोन लेने की जरूरत नहीं, किसी से पैसा उधार मांगने की जरूरत नहीं है। अगर आपको लगता है कि मेरे business में इस तरह की ट्रांजैक्शन होती है कि 15-20 दिन के लिए उधार मिल जाए तो मेरा काम चल जाएगा और बाद में मैं सेल करके या प्रॉफिट जनरेट करके उस व्यक्ति की पेमेंट कर दूंगा, तो ऐसे में किसी व्यक्ति, संस्था, फ्रेंड या रिलेटिव पर आश्रित ना रहें, credit card बनवाएं, उसका सही तरीके से इस्तेमाल करें और अपने business को नेक्स्ट लेवल लेकर जाएं। साथ ही साथ अगर आपके मन में business को लेकर कोई भी प्रश्न है तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है वो प्रश्न कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें।
बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक का बटन जरूर दबाएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।